जी हाँ दोस्तों, इन दिनों जिस तरीके से विराट कोहली और Rohit Sharma को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी फैली, इन दोनों के बीच लड़ाई को लेकर खबरें सामने आई। लेकिन जब विराट की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो दोस्तों उस बात से सारी बातों का खुलासा हुआ कि Rohit virat के बीच कुछ भी नहीं है, कुछ भी था ही नहीं तो होगा क्या। ये बात विराट कोहली ने कहा कि मैं ढाई साल से यही बात कह कह के थक चुका हूँ कि हम दोनों के बीच कोई भी विवाद नहीं है। आपको बता दें चूंकि दोनों क्रिकेटर तेरह साल से अधिक समय से भारतीय टीम का हिस्सा है, एक जान बान शान है तो दूसरी कहीं ना कहीं आन बान शान नजर आती है टीम इंडिया की, मतलब दोनों ही दिल और जान के रूप में नजर आते हैं। उन्होंने एक दूसरे को काफ़ी लंबे समय से एक साथ देखा है, अच्छी तरह से जानते हैं, अच्छी बुरी आदतों से वाकिफ हैं। तो वहीं दोस्तों दो हज़ार सत्रह में ब्रेकफास्ट विद चैंपियंस पर गौरव कपूर के साथ एक इंटरव्यू के दौरान विराट कोहली ने खुलासा किया था कि कैसे रोहित को चीज़ों को भूलने की आदत है। दरअसल दोस्तों इन दिनों अभी खबरें सामने आई कि रोहित को कप्तानी सौंपी गई ओडीआई फॉर्मेट की विराट कोहली से छीन कर। इस बात को ही लेकर काफ़ी विवाद हुआ। ना ही रोहित ने इस पर कोई विराट कोहली के खिलाफ टिप्पणी की, ना ही विराट ने रोहित के खिलाफ टिप्पणी की। दोनों एक दूसरे की कामयाबी देखकर काफ़ी खुश हैं। लेकिन विराट ने जो उस दिन खुलासा किया था रोहित को भूलने वाली चीज़ को लेकर, दरअसल हुआ यह था, विराट ने खुलासा किया कि रोहित दौरे के दौरान अपने फ़ोन, वॉलेट, आईपैड, आईपैड से लेकर पासपोर्ट तक लगभग सब कुछ भूल गए थे। उन्होंने कहा था Rohit Sharma जितनी चीज़ें भूल जाते हैं, मैंने कभी किसी और को इतनी चीज़ें कभी भूलते हुए नहीं देखा। कोई कैसे इतनी चीज़ें भूल सकता है। उन्होंने कहा आईपैड, वॉलेट, फ़ोन छोटी चीज़ें नहीं बल्कि दैनिक उपयोग यानी जो रोज़मर्रा की चीज़ें होती वो भी मुझे परवाह नहीं, मैं एक नया ले आऊँगा। जब विराट कोहली ने उनसे पूछा या किसी ने उनसे पूछा कि आप भूल जाते हो और उसका क्या होता है, तो उन्होंने कहा कोई परवाह नहीं, मैं नया ले लूँगा। उसे पता नहीं होता कि उसने कुछ छोड़ दिया है, बस आधे रास्ते तक होटल जा चुकी होती है, फिर उसे याद आता है कि मेरे ये चीज़ छूट गई, मैंने आईपैड प्लेन पर छोड़ दिया। उसने कई बार अपना पासपोर्ट भी छोड़ा। इसे पुनः प्राप्त करना वास्तव में बहुत कठिन हो जाता है पासपोर्ट को। लॉजिस्टिक मैनेजर हमेशा पूछता है क्या Rohit Sharma के पास उसका सारा सामान है। एक बार जब उसे रोहित से हाँ मिल जाती है तभी बस चलती है, वरना तो रोहित के बिना इस इजाज़त के कुछ नहीं होता। ओपनिंग करने के एक दिन बाद विराट कोहली ने Rohit Sharma को क्यों छोड़ दिया था, ये भी खबरें थी। तो उसी इंटरव्यू के दौरान विराट कोहली ने Rohit Sharma की बल्लेबाजी कौशल यानी उनकी कलात्मक शॉट्स की काफ़ी तारीफ की थी। उन्होंने कहा रोहित से बेहतर गेंद के टाइमर कोई नहीं देख सकता, जो गेंद की टाइमिंग होती है वो रोहित से बेहतर इस समय कोई नहीं समझता। उस समय इस बात को लेकर काफ़ी एक्साइटेड से भर गया था कि लोग कहते हैं कि ये एक ऐसा खिलाड़ी है जो लगातार बढ़ रहा है। मुझे आश्चर्य होता था कि मैं एक युवा खिलाड़ी हूं लेकिन कोई मेरे बारे में बात नहीं करता, तो ये खिलाड़ी कौन है। Rohit Sharma को लेकर विराट कोहली के अंदर जेलेसी आई थी। उसके बाद विराट ने भी अपना नाम बनाया, रोहित ने भी अपना नाम बनाया और दोनों ही टीम इंडिया के इतने महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं, आप सभी के सामने हैं दोनों के दोनों। तो दोस्तों रोहित और विराट में से आप किसको सबसे महानतम बल्लेबाज मानते हैं? भले ही विराट ने सबसे ज़्यादा शतक लगाया रोहित के मुकाबले में, लेकिन बल्लेबाजी की टाइमिंग, क्लासिकल शॉट्स और अगर सब कुछ देखा जाए कंपैरिजन में तो आप किसको बेहतरीन मानते हैं? कमेंट्स करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। Next9sports की रिपोर्ट।